नमस्कार बच्चों, आज हम एक्सरसाइज 1.6 करेंगे। उससे पहले हम कुछ प्रॉपर्टी दे रखी हैं, ये प्रॉपर्टी पढ़ लेते हैं। क्या दे रखा है कि ए की पावर m, ए की पावर n, इसका अर्थ क्या होगा? नीचे वाली वैल्यू को क्या बोलते हैं? बेस, और ऊपर वाली वैल्यू को क्या बोलते हैं? पावर। ठीक है, यानी कि यहाँ से हमारे पास क्या प्रॉपर्टी मिलेगी? सेम बेस, पावर अलग अलग। ठीक है, डिफरेंस पावर, डिफरेंट पावर होगी, यानी कि पावर क्या होगी? अलग अलग होगी, बेस क्या होगा? सेम। तो आंसर क्या होगा? ए की पावर m plus N. यानी कि इसका अर्थ ये हुआ, अगर आपके पास क्या है, सेम बेस और पावर अलग अलग की कोई दो वैल्यू है, तो आप उनको क्या कर सकते हो? पावर को ऐड कर सकते हो। जैसे दो की पावर तीन इंटू टू की पावर फाइव, तो कितना मिलेगा? टू की पावर थ्री प्लस फाइव कितना मिलेगा? एट बोल सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी है पावर की पावर। इसका अर्थ है पावर की पावर, तो इसमें क्या हो जाएगा? हमेशा क्या होगा? पावर आपस में क्या हो जाएगी? मल्टीप्लाई हो जाएगी। ठीक है, जैसे टू की पावर थ्री और उसकी पावर टू, तो आंसर क्या मिलेगा? टू की पावर थ्री टू जा सिक्स। ठीक है, थ्री टू जा सिक्स। अब यहाँ पे आती है पहली प्रॉपर्टी की तरह है, लेकिन यहाँ मल्टीप्लाई में था, यहाँ डिवाइड में। मल्टीप्लाई में होता है तो ऐड हो जाता है और डिवाइड में होता है तो सब्ट्रैक्ट हो जाता है। जैसे टू की पावर फाइव और टू की पावर थ्री, तो आंसर क्या मिलेगा? टू की पावर फाइव माइनस थ्री, यानी कि टू की पावर टू। ठीक है, यहाँ देखो बेस क्या है? अलग अलग है, पावर क्या है? सेम है। तो यहाँ से हमें प्रॉपर्टी क्या मिलेगी? ए इंटू बी की पावर एम हो जाएगी, यानी कि बेस का प्रोडक्ट हो जाएगा और पावर क्या हो जाएगी? सेम। जैसे फॉर एग्जांपल पांच की पावर दो और तीन की पावर दो, यहां से हम देखते हैं नीचे वाली जो वैल्यू है वो अलग अलग है, लेकिन ऊपर वाली क्या है? सेम। तो हम क्या करेंगे? फाइव इंटू थ्री लिख सकते हैं और उसकी पावर टू कर सकते हैं। इनको अलग अलग सोल्व करके देखेंगे तो सेम आंसर आएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे हम करते हैं। ये करा है सिंप्लीफाई करना है, ये थर्ड पार्ट थ्री पार्ट है हमारे फर्स्ट क्वेश्चन के, इनको सिंप्लीफाई करना है। हमें पता है सिक्सटी फोर की पावर कितनी है? वन बाई टू। हमें अब ये देखना है कि सिक्सटी फोर को, यानी कि देखो वन बाई टू है तो यहाँ पे किसी की पावर टू होना चाहिए, तो सिक्सटी फोर किसकी पावर टू है? एट की पावर टू लिख सकते हैं और उसकी पावर टू। हमने प्रॉपर्टी पढ़ी थी क्या कि पावर की पावर होती है तो क्या होता है? मल्टीप्लाई होता है। पावर की पावर होती है तो क्या होता है? मल्टीप्लाई होता है। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? एट की पावर टू और उसकी पावर वन बाई टू, तो वन बाई टू से one by two cancel out हो जाएगा, कितना बचेगा हमारे पास? Eight answer.
इसी तरह से थर्टी टू, थर्टी टू किसकी पावर पाँच है? हमें पता है टू की पावर फाइव थर्टी फाइव होता है और उसकी पावर कितनी है? वन बाई फाइव। फिर से पावर की पावर वाला ही क्या लग गया यहाँ पे ऑपरेशन, तो क्या बनेगा? टू की power five into one by five, cancel out हो गई ये, आंसर कितना आया? टू। अब हमें पता है वन ट्वेंटी फाइव किसकी पावर थ्री है? हमें पता है पावर फाइव की पावर थ्री कितनी है? ट्वेंटी फाइव, और उसकी पावर कितनी है? वन बाई थ्री। फिर से पावर की पावर मल्टीप्लाई हो गया तो क्या होगा? फाइव की पावर थ्री इंटू कितना हो जाएगा? वन बाई थ्री, तो थ्री से थ्री कैंसिल आउट, कितना आंसर हो जाएगा? Five. Next question number second कह रहा है इसको सिंप्लीफाई करना है, नौ की पावर थ्री बाई टू। हम इस नौ की पावर थ्री बाई टू को कैसे लिख सकते हैं? थ्री की पावर टू, नौ को तो लिख दिया और ये कितना हो गया? थ्री की पावर टू। हमें पता है पावर की पावर है तो क्या होगा? मल्टीप्लाई, यानी कि three two into three by two, two से टू क्या हो जाएगा? कैंसिल आउट, कितना बचेगा? थ्री की पावर थ्री आंसर, यानी कि कितना बनेगा? Twenty seven. उसके बाद हमारे पास इसको हम बत्तीस को किसकी पावर पाँच लिख सकते हैं? दो, दो की पावर पाँच और उसकी पावर कितनी है? टू बाई फाइव। फिर से पावर की पावर क्या होगी? मल्टीप्लाई, टू की पावर कितनी है? Five into two upon five, five से फाइव कैंसिल, कितना बचेगा? टू की पावर टू या फिर फोर। इसी तरह से नेक्स्ट पार्ट सिक्सटीन, सिक्सटीन है ये, सिक्सटीन को क्या लिख सकते हैं? किसकी पावर चार लिख सकते हैं? दो की पावर चार, जो नीचे होता है उसकी पावर में ही देखना हमें, टू की पावर फोर और उसकी पावर कितनी बनेगी? थ्री बाई फोर। तो पावर से पावर मल्टीप्लाई होती है तो फिर क्या हो जाएगा? Two four into three by four, four से फोर कैंसिल आउट, टू की पावर थ्री यानी कि कितना हो जाएगा? एट। उसके बाद यहाँ हम ध्यान देते हैं नेगेटिव है पावर, तो मैं उससे पहले हमें पता है अगर मैं बेस को चेंज करता हूँ तो पावर क्या हो जाएगी? पॉजिटिव। अब क्या है? वन ट्वेंटी और मैंने क्या लग-, नोट कर दिया? वन ट्वेंटी फाइव, तो अब जो पावर है वो मेरी क्या हो जाएगी? प्लस, ठीक है, क्योंकि बेस अगर चेंज हो जाएगा तो क्या हो जाएगी? पावर क्या हो जाएगी? पॉजिटिव, क्योंकि पहले क्या था? ट्वेंटी, वन ट्वेंटी फाइव था, इसके नीचे वन लगा सकते हैं, यानी कि one twenty five upon one था और मैंने इसको चेंज करके क्या कर दिया? One upon one twenty five, तो पावर के साइन में क्या हो जाएगा? नेगेटिव से पॉजिटिव बन जाएगा। अब इसको चेंज करते हैं, इसको चेंज करेंगे तो कितना बनेगा? हमें पता है one upon one twenty five की पावर कितनी हो जाएगी? वन बाई थ्री, क्योंकि वन की पावर तो क्या रहेगा? वन ही रहेगा। अब हमें पता है वन ट्वेंटी फाइव किसकी पावर थ्री होती है? फाइव की, और ये किसकी? वन बाई थ्री, वन अपॉन फाइव की पावर, बेस पावर सेम होगी तो three into one by three, three से थ्री कैंसिल आउट होगी, कितना बना? वन बाई फाइव आंसर, कितना बना? One by five. Last question one point six का हमने प्रॉपर्टी पढ़ी थी, उसके अकॉर्डिंग सारे क्वेश्चन यहाँ पे कवर हो रखे हैं। यहाँ से देखते हैं, हमें पता था बेस सेम होगी तो पावर क्या होती है? ऐड। तो यहाँ से देखते हैं टू और टू क्या है, बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएगी? ऐड हो जाएगी, यानी कि टू की पावर आंसर क्या होगा? Two by three plus one by five. इसको सोल्व करेंगे तो टू की पावर में चला ये टू की पावर एलसीएम कितना हो जाएगा? फिफ्टीन, ठीक है। थ्री से कट कट करेंगे तो फाइव, फाइव टू जा टेन और फाइव से करेंगे थ्री प्लस थ्री कितना बना हमारे पास? टू की power thirteen by fifteen answer, ठीक है। उसके बाद ये रहा, ये कौन सी प्रॉपर्टी होगी? पावर की पावर। हमें पता है पावर की पावर क्या होती है? मल्टीप्लाई। क्या होती है? Multiply. So one by three की पावर कितनी है? थ्री, और उसकी पावर कितनी हो जाएगी? सेवन, यानी कि वन बाई थ्री पावर कितनी होगी? थ्री इंटू सेवन, यानी कि वन बाई थ्री की पावर ट्वेंटी वन। अब ये प्रॉपर्टी पढ़ी थी, अगर बेस क्या हो, पी बाई क्यू फॉर्म में हो और सेम हो तो क्या हो जाता है, पावर क्या हो जाती है, सब्ट्रैक्ट हो जाती है। तो यहाँ से भी देखेंगे इलेवन की power one by two minus कितना हो जाएगा, वन बाई फोर। इलेवन की पावर वन बाई फोर, इनका एलसीएम कितना हो जाएगा, फोर, टू टू वन जा टू माइनस वन, यानी कि इलेवन की पावर कितनी हो जाएगी, वन बाई फोर आंसर। अब ये लास्ट प्रॉपर्टी हमारे पास क्या बना है, पावर सेम होगी और बेस क्या होगा, अलग अलग। तो क्या होता है, बेस का मल्टीपल और पावर एक। तो यहाँ पे भी तो यही है, पावर क्या है, सेम है, बेस क्या है, अलग अलग है। तो सेवन इंटू एट और पावर कितनी हो जाएगी, one by two. Seven eight जा फिफ्टी सिक्स की पावर कितनी हो जाएगी, वन बाई टू आंसर।